सब्सक्राइब कीजिए AQ Tech Hindi चैनल को और दबाईए इस बेल बटन को टेकनलोजी वीडियो सबसे पले देखने के लिए हलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू मैं चैनल दोस्तों आज हम करने वाले हैं इन्वीडिया ग्राफिक कार्ड की अन्बॉक्सिंग जिसका मॉडल नंबर है यहां पर आप देख सकते हैं Zotac Geforce GTX 1050 Ti तो दोस्तों यह है OC Edition Graphic Card Dual Fan वाला तो आप यहां पर पीछे जो है आपको कुछ specification जो है mention किये गए हैं तो आप यहां पर से easily जो है इसको पढ़ सकते हैं तो अभी इस box को जो है open कर लेते हैं और देखते हैं सबसे पहले इस box के अंदर क्या-क्या आता है ग्राफिक कार्ड के साथ तो अभी मैं यहां पर इसको cover में से जो है बाहर निकाल लेता हूं इसके box में से तो गाइस यह जो है कुछ black इस तरीके का box है इसका जहां पर इसकी branding निम दिये गए है यहां पर Zotac की तो इसको जो है इसके box में से भी बाहर निकाल लिए इस ग्राफिक कार को दोस्तों आप को जो है इस IS बॉक्स के अंदर सबसे पर एक cd मिलती है जिस graphic card के आप जो है ड्रेवर को इंस्टाल करते है तो आप जो है cd से जो है graphic card के driver को इंस्टाल मत करें इसकी official website पर जाकर जो जो सबसुक है यहाँ अपर आपसेा ड्राइवर कर सकते हैं अब देखते हैं दूस्तों गम प्र हम थोड़ा सching साइड़ में अर्म यहां पर देख सकते हैं इसके बॉक्स में कुछ भी नहीं है और ज्यादा यहां पर कुछ नहीं है तो अब सिधा ग्राफिक काड को ओपन करते हैं इस कैरी बैग में से इसको बाहर निकाल लेते हैं तो इस तरीके देखने को मिलता है यहां पर इसका फ्रेंट से शाइड में कर लेते हैं तो आप यहां पर देख सकने हैं ड्वल फैन वाला जोटक का इस तरीके से देखने को मिलता है 4gb रैम वाला और दोस्तो आपको जो है इस graphic card के side में जो है एक dp port और एक HDMI port और दो dviport भी जो है मिलते हैं आपको जो plus minus वाले हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं दो dviport है जो minus वाले हैं तो गैस आप बात करते हैं इस graphic card के कुछ specification के बारे में तो सबसे पले इसका weight बता देता हूं मैं आपको 770, 17 gram का जो है इसका weight है और इसका जो कुडापोर है वो 768 का है और memory bus जो है 128 bit का है engine clock जो है base 1392 MHz का है और boost जो है 1506 MHz का है और memory clock की अगर बात करेंगे तो 7 GHz की memory clock है PCI Express जो है 3.0 है और यहां पर display output जो है यहां पर आप जो है display port 1.4 सपोर्ट करता है और HDMI 2 है और DL DVI भी सपोर्ट करता है HD CP सपोर्ट करता है आपको और triple display capability है इसमें और इसका जो power recommended supply है दोस्तों वो है 300 Watt का और power consumption जो है 75 Watt का है और दोस्तों इसमें by default जो है direct text version जो है dual API feature है और openGL 4.5 है cooling system जो है यहां पर dual fan है और दोस्तों आप जो है इस graphic card को use करकर 1080 pixel में HD में game को जो है play कर सकते हैं बहुत ही smoothly दोस्तों अगर आप इस graphic card के बारे में कुछ पूछना चाते हैं तो नीचे comment box में पुछ सकते हैं अगर आपको यह मेरा छोटा सा unboxing video पसंदा तो please like करें share करें और हमारे चैनल को subscribe करें भी न मत जाना मिलते हैं next video में करेंट करें जाना मिलते हैं जाना मिलते हैं